हेलो एवर्यून गुड आफ्टरनून एसी सरकीट मां आपने वाद करिये तो आपने थर्ड चेप्टरल चाली रही उचे तेमा आपने त्रोण मेथड़ वीसे वाद करी वेक्टर औने फेजर नी रीत अडिमेटन्स रीत औने कॉंपलेक्स एलजीब्रा नी रीत तो आप त् शुझे शल्चा करीति तेवीज रीते आपने यहां प्याछ्य लर ड रेजोनन्स विसे शमज़ वादू छे तो प्यलै गच्वेशन धूसिक्टर अपने न हेले सरकीट मा जे फ्रिक्वंसी माटे अपने जे फ्रिक्वंसी माटे करंट आईसी अने कमपोनन्ट आईयल साइन फाईयल नेकी मत सरकी थाई छे तेने आपने सलय फ्रिक्वंसी रिक्वंसी क कहिए छे फ्रिक्वंसी रिक्वंसी माटे इसी आईयल आईयल अने कमपोनन्ट आईयल साइन फाईव निकी मत जआरे सरकी थाई छे ते किमत ने ते frequency ने आपने resonance frequency कहिया छे हवे आई या पैरेलल रेजोननस मा पड़ आपने आपेलो छे पैरेलल सरकित छे RL ने C ने तहीं या alternating voltage supply आपेलो छे alternating voltage supply then resistor, inductor अने capacitor capacitor, 3 ने पैरेलल मा जोड़ेला छे resistor अने inductor ने series मा जोड़ेला छे अने capacitor ने पैरेलल मा जोड़ेला छे हवे ज्यारे आ सरकित ने आपने supply आपेलो छे इल्ले के alternating voltage supply आपेलो छे त्यारे ते माथी current पसाथा छे हवे ए current बे भागमा वेच जाए छे IL अने IC बे भागमा ते current वेच जाए छे आगर जोई है तो आ थाई गए आपनो डायग्राम वेक्टर डायग्राम तो IL कॉस्फाइल कैपेसिटर जे छे लीडिंग करसे इटला मेटा IC उपर आउसे लेगिंग करसे इटला IL नीचे आउसे IL साइन फाइव नीचे IL कॉस फाइव पर और अने तेनी वच्चे एक एंगल बनाउसे जे मर से आपने टूटल IL अनने 5L जेटलो एंगल बनाउसे हवे आपने एक एकजामपल तरीके धारी लईए के RL अने L अलेके रजिस्टर अने इंडक्टर वाड़ी जे कोईल होई छे तेने कैपेसिटर C साथे पैरेलल मा जोडवामा आवे छे जे आपने आगल चाचा करी तेज छे तेने वोल्टेज वी जेटलो इलेके करंट I L प्रसार थाई छे जे वोल्टेज करता केटलो पाचल छे फाईयल जेटलो पाचल रहे छे आ करंटने I L ना बै कंपोनन्ट छे I L ना केटला कंपोनन्ट छे बै कंपोनन्ट छे एक्टिव कंपोनन्ट छे वोल्टेज ना फेज मा छे Then il cos 5 l औने बीजो component छे 2 component छे il cos 5 l औने i l sin 5 l जे वोलटेज वेक्टर साथे 9ंो खुणो बनावे छे यले के आ बन्यों कमपोनन्ट voltage वेक्टर साथे ゃ तो आ रहों किटली आ रहों खुणो बनावे छे आ गंपोनन्टने reactive component कहे छे यले के आईयल साइन्ट फाईयल ने रियक्टिव कंपोनेंट कहवाई छे हवे कैपेसिटर वाली ब्रांच मा थी करांट आईसी वहे छे जे 90 डिगरी आगळ छे जियारे आईयल अने आईसी एक बिजाथी विरुद दिशामा छे करांट आईसी अने आईयल नी की मत किटली हसे एकसेल अने एकसी पराधार राखे छे इल्ले करांट आईसी अने आईयल नी की मत सानी पराधार राखे छे कैपेसिटर अने इंडक्टर इल्ले के एकसी अने एकसेल पराधार राखे छे आईल अने एक सी एक बी जाथी विरुद्ध दिशामा होई छे हवे ज्यारे पर करण फ्रिक्वंसी जेम जेम आपणने वधारी सु फ्रिक्वंसी एफ वधार हसे तेने त्यारे एकसेल इस इक्वल टू टू पाई एफेल भदे छे इटले के एकसेल इस इक्वल टू सुछे आपणने एक्वेशन कबर छे एकसेल इस इक्वल टू टू पाई एफ एल जेटलू छे तो एकसेल जो फ्रिक्वंसी वध से तो एकसेल सुथ से गट से केम के बनने हो सर्खा चे प्रपोजनल मा चे हवे जियारे आपने XC, कैपेसिटर निवाद करी शू तो जेम जेम फ्रिक्वनसी वद से तेम तेम कैपेसिटर पर गट से आने XC थू था से XC वद से आ रिते आपने तेनों डाइग्राम हाथ अवे एक वार फरी थी रिवाइस करी लेए के पैरेलल सरकीट पैरेलल रेजोनस समझाओ एक गणी बधिवार जीटियों मा पुछाई गईलू छे तो आपने द्यान राखी ने फरी एक वार रिवाइस करी लेए पैरेलल सरकीट मा जे फ्रिक्वनसी माटे करन्ट IL अने कंपोनन्ट IL साइन फायल नेकी मर्थ चे पणेव कंपोनन्ट नेकी मर्थ केवी थाई छे सरकी थाई छे त्यारे दे फ्रिक्वनसी ने आपने रेजोनन्स फिक्वनसी कही शूं अवेज एनी सरकीट छे जी आपने जोईए रजिस्टर अने इंड़क्टर इब अन्युने आपने सीरीज मा जोडे रचे अने तेनी साथे पैरेलल मा सु जोडेलू छे कैपिसीटर जोडेलू छे हवे आ सरकीटने आपने ज्यारे पन अल्टरनेटिंग वोल्टेज सपलाई आपिशु त्यारे तेमा थी करंड पसार थाई छे हवे जे अल्टरनेटिंग करंड आपने लूँ छे या आई या सु आपने लूँ छे अल्टरनेटिंग करंड अल्टरनेटिंग वोल्टेज वी हवे ए जे वो सरकीट मा पसार थासे ते वो करंड प्रोड्यूस थासे हवे टोटल करंट आई पास थाई छे इमा थी बे ब्रांज छे माटे तेना बे भाग पड़ से i is equal to il plus xc अथवा तो ic आम तेना बे भाग पड़ा छे हवे प्रतम ब्रांज जे छे तेमा रजिस्टर अने इंडेक्टर बन्ने उने सीरीज माँ जूड़ेला छे अने तेमा थी केट्टो करंट पसार थाई छे बीजी ब्रांज मा खाली ने खाली क्यापेसिटर रापेलू छे अने तेमा थी ic जेट्टो करंट पसार थाई छे हवे ic il plus ic करी छूँँद आपणने कवे करंट मल से टोटल करंट i मल से हवे आपने वेक्टर डायग्राम जोहिए तो कोईल जे कोईल जे छे ब्रांच il एले के इंड़क्टर वाड़ी तेमा थी फर्स्ट ब्रांच जे छे एमा थी इंड़क्टर करंट पसार थाई छे जे 5L जेटलो आगर चे पसी एंड़कटर करंट कुटलो आगर छे 3L जेटलो आगर चे जए वोल्टेज करता 5L जेटलो पाचल चे एले के इंड़क्टिव करंट j इय छे, एक कीटलो पाचल चे ફાઈય જીટલો વાચળ છે હવે આ કરણ આ એયલ ના બે કંપોન્ટ છે ઇટલે કે જે આ એયલ કરણટ છે एना कितला कंपोनेंट छे 2 कंपोनेंट I L sin 5 अने I L cos 5 हवे active कंपोनेंट अने reactive कंपोनेंट 2 कंपोनेंट छे तो एमाथी I L cos 5 अडे बीजो कंपोनेंट जे छे I L sin 5 हवे जे voltage vector थी बन्नेव खुणा जे छे इन वोल्टेज व्यक्तर थी केटला खुणा बनाव छे 9 डिगरी ना खुणा बनावे छे आ कंपोनेंट छे एने आपने रियक्तिव कंपोनेंट कही श्यू हवे बीजी लीते capacitor वाली ब्रांच निवाद करीए तो IC बीजी ब्रांच माँ पन capacitor फर्स्ट ब्रांच माँ इंडक्टर वाए छे सेकेंड ब्रांच माँ capacitor पास थाई छे अने ए केटलो छे नेवू डिगरी आगल छे अबे ए नेवू डिगरी आगल होवा थी IL औने IC एक बीजा थी विरुद्ध दिशामा छे IL एकजेट विरुद्ध दिशामा छे IC नी औने IC पन विरुद्ध दिशामा छे IL नी हवे ज्यारे करंड IL औने IC नी की मत कोना परादारी थोई छे XL औने XC परादारी थोई छे હવે jam jam frequency वद छे તેम тебе al पण વदવानोच और jam jam Capacitor निवाद करिए तो jam jam frequency वदे छे તેम тебе al સ્સ્ં सो थाई छे અने ic વदા छे पाइ paklov maj universal inversely proportional छे माटे जो capacitor frequency वदे तो XC गट से अने XC गट से तो IC वद से तो आ थाई गई आपने parallel connection parallel resonance और resonance frequency parallel resonance कोने कहे छे ते आजी आपने complete थाई गई तेंक यू